Assalam o Alaikum viewers, I hope आप सब ठीक होंगे। uk के visit visa की प्रोफाइल में बाज़ बार आप अपनी तरफ से अपनी एप्लीकेशन को बहुत अच्छा बनाकर पेश करते हैं और सब रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स भी लगाते हैं, मगर इसके बावजूद आपका visa refusal हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि visa refusal की रीज़न बनते हैं और जिनको वीज़ा ऑफिसर तो देखता है मगर हम इनको अब इग्नोर कर देते हैं। हम समझते हैं कि हमने तो सब डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं तो फिर हमारा visa क्यों refusal हो गया। हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कौन सी ऐसी reasons हैं जिनकी वजह से visa refusal होता है। स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड एंड फैमिली के साथ, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको फ्यूचर में भी इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। uk visa refusal की सबसे मेन रीज़न होती है बैंक स्टेटमेंट। मोस्टली जो वीज़ा ऑफिसर UK embassy देखती है वो आपकी बैंक स्टेटमेंट को देखती है और अगर वो ठीक ना हो तो visa refusal हो जाता है। अब उसमें क्या होता है कि हम बैंक स्टेटमेंट बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप अपनी तरफ से समझते हैं कि मेरी बैंक स्टेटमेंट तो बहुत अच्छी है, उसमें मैंने मेरा बैलेंस भी बहुत अच्छा है, लेकिन वीज़ा ऑफिसर जो होता है वो बैंक स्टेटमेंट ही की एलिगेशन लगा देता है। तो उसने क्या देखकर वो रीज़न लगाई होती है, उसमें सबसे पहली चीज़ आती है आपका क्लोजिंग बैलेंस। आप समझते हैं कि मेरा क्लोजिंग बैलेंस तो बहुत अच्छा है, इसमें सात आठ लाख पड़े हैं, तो it means मैं आराम से uk का visa अप्लाई कर सकता हूँ और visa ले सकता हूँ, जबकि ऐसा नहीं होता। आपका क्लोजिंग बैलेंस इतना हो कि आपके इंटायर ट्रिप को कवर कर रहा हो, और ये नहीं कि आपने टूर के एक्सपेंसेस जितने एग्जैक्ट आपको चाहिए हों एग्जैक्ट उतनी ही अमाउंट आपके बैंक में एंड पे मौजूद हो। आपने अपनी इंटायर सेविंग अपने घूमने फिरने पे नहीं लगा देनी होती, बल्कि उसमें आपने अपने लिविंग एक्सपेंसेस, अपनी फैमिली के एक्सपेंसेस भी करने होते हैं, पूरे करने होते हैं। तो इसलिए आपका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो आपके जो इंटायर uk का ट्रिप है उससे ज़्यादा होना चाहिए। सपोज़ आपके बैंक में जो क्लोजिंग बैलेंस है वो है सात लाख और आप समझते हैं कि मेरा जो बैलेंस है ये बहुत अच्छा है, इसमें मैं uk एक हफ़्ता, दस दिन, पंद्रह दिन जो है वो घूम फिर के आराम से इजीली आ सकता हूँ। लेकिन क्या होता है कि visa refusal हो जाता है और आप हैरान होते हैं कि ये क्या हुआ कि मेरे visa क्यों refusal हुआ। वो अमाउंट आपके आने जाने की टिकट, होटल का किराया, वहाँ खाना पीना, घूमना, आप पर डिपेंडेंट फैमिली के अखराजात, उसको ही कवर नहीं कर रही होती, तो फिर आपके जो वहाँ पे ये एक्सपेंसेस होते हैं सारे उनको वो क्योंकि कवर नहीं कर रही होती, इसलिए visa refusal हो जाता है। और चीज़ जिसकी वजह से वीज़ा ऑफिसर या UK embassy आपका visa refusal करती है वो होती है आपकी बैंक स्टेटमेंट में आपकी ट्रांजैक्शंस। जैसे सपोज़ आपने आज से सात आठ महीने पहले छः महीने पहले आपका उसमें क्लोजिंग बैलेंस तो तीन लाख चल रहा था, लेकिन आपका प्लान बनता है कि मैं यूके का वीज़ा अप्लाई कर देता हूँ तो आप क्या करते हैं कि उसमें अपनी वीज़ा एप्लीकेशन फ़ाइल करने से सात आठ दिन पहले आप उसमें इकट्ठा जो है वो दस लाख रुपया रखवा देते हैं। तो वो आपका वीज़ा जो है वो refuse हो जाता है उसकी वजह से, क्योंकि वो वीज़ा ऑफिसर को पता होता है कि आपने ये अमाउंट जो है ये वीज़ा पर्पज़ के लिए रखवाई है, आपके अपनी नहीं है, आप किसी से पकड़ के आपने रखवाई है और जैसे वीज़ा लगेगा आप वो अमाउंट उसको वापस दे देंगे। इसके अलावा अगर सपोज़ आपने अपनी बैंक स्टेटमेंट में छः महीने पहले उसमें इकट्ठा एक ट्रांजैक्शन में दस लाख रुपया रखवा दिया, जितना भी रखवा दिया, बीस लाख, पंद्रह लाख, दस लाख। अब आप क्या करते हैं, आप कहते हैं ठीक है ये छः महीने जब इसको पूरे हो जाएंगे मैं अपना वीज़ा अप्लाई कर दूँगा और मेरा आराम से वीज़ा लग जाएगा क्योंकि अमाउंट तो मेरे पास अच्छी खासी मौजूद है। लेकिन अब उसमें क्या होगा कि आप ओवरऑल पूरा सिक्स मंथ उसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं करते, वो जो दस लाख रुपया जिस तरह पड़ा हुआ है वो उसी तरह से बैंक में पड़ा हुआ है, उसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं होगी, तो उसमें भी वीज़ा जो है वो refuse हो जाता है और वीज़ा नहीं लगता। अब अगर सपोज़ कोई सैलरीड पर्सन visa अप्लाई करता है और उसका वीज़ा refuse हो जाता है, उसकी क्या क्या रीज़न हो सकती हैं कि वो जैसे उसकी जो बैंक स्टेटमेंट है उसमें उसकी जितनी भी सैलरी है जो कि उसने ज़ाहिर साथ में अपनी सैलरी स्लिप्स लगाई होती हैं, तो वो सैलरी मंथ के स्टार्ट में उसके बैंक में आती नज़र आनी चाहिए, उसमें उसकी ट्रांजैक्शंस हो रही हों और फिर उसमें से उसने अपने एक्सपेंसेस भी निकलवाए हों, उस बैंक में से उसके सैलरी आ रही हो और उसके एक्सपेंसेस उसमें से अपनी फैमिली के, अपने लिविंग के जो भी उसका ख़र्चा होता है वो उसमें से निकल रहा होता नज़र आ रहा हो। से जो सैलरीड पर्सन है उनकी बैंक स्टेटमेंट में भी ट्रांजैक्शंस होना ज़रूरी है। अब जो बिज़नेस पर्सनस हैं, बिजनेसमैन हैं, वो जब वीज़ा अप्लाई करते हैं तो वो क्या करते हैं कि बाज़ दफ़ा कारोबारी हज़रात सिर्फ अपने बिज़नेस की बैंक स्टेटमेंट बस लगाते हैं और पर्सनल बैंक स्टेटमेंट को जो है वो इग्नोर कर देते हैं, या ये होता है कि उनका पर्सनल अकाउंट होता ही नहीं और वो जस्ट बिज़नेस के बैंक स्टेटमेंट पे वीज़ा अप्लाई कर देते हैं। तो उस वजह से भी UK embassy visa refuse कर देती है, क्योंकि जो आपकी पर्सनल बैंक स्टेटमेंट होती है वो लगाना लाज़मन होती है। आपका जो बिज़नेस का अकाउंट होता है वो आपके बिज़नेस के पर्पज़ के लिए होता है, उसको आपने अपने घूमने फिरने के लिए, अपने टूर के लिए यूज़ नहीं करना होता। आपने पर्सनल बैंक स्टेटमेंट साथ लाज़मन लगानी है। जब वो बिजनेसमैन साथ में नहीं लगाते, सिर्फ बिज़नेस का बैंक अकाउंट लगाते हैं, तो वो भी एक वीज़ा refusal की रीज़न बनता है। अब अगर बिजनेसमैन वीज़ा अप्लाई करेंगे uk का तो उनकी बैंक स्टेटमेंट में भी ट्रांजैक्शंस होना लाज़मन है कि उनके जो उनको, ताकि उससे पता चले कि इनका जो बिज़नेस है वो प्रॉपरली रन कर रहा है, उसमें उनकी वो एक फाइनेंशियल टाइज़ और उनकी सोशल टाइज़ का भी वो प्रूफ होता है।
और इसके अलावा उनके अकाउंट में जो ट्रांजैक्शन है वो लाजमन हो, क्योंकि बिज़नेस की बाज़ दफ़ा ये होता है कि नेचर ऐसी होती है कि बल्क में कोई चीज़ परचेज़ करते हैं या सेल करते हैं तो उसकी वजह से उसमें बहुत जो है वो बड़ी ट्रांजैक्शंस हो जाती हैं। तो उसके लिए भी उनको साथ में उसके प्रूफ्स लगाने चाहिए। जैसे सपोज़ अगर आपका आज से कुछ दो मंथ पहले आपकी बैंक स्टेटमेंट में कोई बड़ी अमाउंट आती जाती नज़र आई है तो साथ में आपने उसकी कोई भी जो रिसीट्स होती हैं, जो भी आपके बिज़नेस का कोई प्रूफ होता है, जो आपने डीलिंग की होती है, आपने उसके लाजमन साथ में प्रूफ्स लगाने हैं। तो जब आप वो बड़ी कोई ट्रांजैक्शन हुई है, कोई फ्लक्चुएशन हुई है आपकी बैंक स्टेटमेंट में, आप उसके प्रूफ्स नहीं लगाते तो उसकी वजह से भी visa refuse हो जाता है। visa refusal की एक और मेन रीज़न होती है टैक्स रिटर्न्स, क्योंकि मोस्टली ये होता है कि लोग जितना बिज़नेस शो कर रहे होते हैं कि मेरी इतनी एनुअल इनकम है, वो क्योंकि एनुअल इनकम आपने अपने visa एप्लीकेशन में भी मेंशन करनी होती है, लेकिन आप क्या करते हैं कि टैक्स उसके हिसाब से पे नहीं कर रहे होते। आपका एक करोड़ तो यानी कि टेन मिलियन तो आपका बैंक स्टेटमेंट में पड़ा नज़र आ रहा है और सेम इतनी ही आपने कोई बहुत अच्छी अपनी एनुअल इनकम मेंशन की है अपनी visa एप्लीकेशन में, लेकिन आप टैक्स तो जो है वो बहुत कम उसके कंपैरेटिवली दे रहे हैं, तो वो उसकी वजह से भी visa refuse हो जाता है। ये आपकी बैंक स्टेटमेंट और आपके टैक्स रिटर्न्स एक दूसरे से मैच होने चाहिए। जितना आपके बैंक स्टेटमेंट में आपके क्लोजिंग बैलेंस नज़र आ रहा है, जितना आपने visa एप्लीकेशन में अपनी एनुअल इनकम मेंशन की है, उसी के हिसाब से आपको टैक्स भी पे करता हुआ नज़र आ रहा हो आपके टैक्स रिटर्न्स में। जब वो उससे मैच नहीं कर रहा होता तो visa refusal की रीज़न बन जाता है। जो visa refusal की रीज़न बनता है वो होता है स्पॉन्सरशिप डॉक्यूमेंट्स, कि आप बता रहे हैं कि मेरे कोई uk से मेरे कोई रिलेटिव हैं जो कि मुझे वो स्पॉन्सर कर रहे हैं। अब उसमें आपका जो स्पॉन्सर है uk से, उसको मेनली आपका ब्लड रिलेटिव होना चाहिए। जैसे आपके सगे भाई हैं, आपके बहनें बहन है, आपका कोई ब्लड रिलेटिव uk में है और वो आपको स्पॉन्सर कर रहा है, तो फिर उसमें visa के चांसेस होते हैं। जब आप उस को उसके रिलेशन को प्रूफ नहीं कर पाते तो वो visa refusal की रीज़न बनता है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप अपने स्पॉन्सरशिप जो है आपका uk से जो स्पॉन्सर है वो आपका ब्लड रिलेटिव भी होता है, लेकिन उसके बावजूद visa refuse हो जाता है। आपने उनके डॉक्यूमेंट्स भी लगाए होते हैं और आप हैरान होते हैं कि ऐसी क्या रीज़न बनी, क्यों visa refuse हुआ। तो वो उसकी ये वजह होती है कि आपने जो स्पॉन्सरशिप के डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें कोई ना कोई मसला होता है। अब वो किस तरह का मसला होता है वो मैं आपको बताती हूँ। ये होता है कि आपके स्पॉन्सरशिप के डॉक्यूमेंट्स में मिस्टेक होती है। वो किस तरह से मिस्टेक होती है कि आपने अपनी तरफ से सारे डॉक्यूमेंट्स लगाए होते हैं, जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं स्पॉन्सरशिप की तरफ से वो सारे लगाए हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा ये होता है कि उनकी जो आप ये कहते हैं कि मैं जब uk जाऊंगा तो अपने स्पॉन्सर के घर में ठहरूंगा, आपने कोई होटल बुक नहीं करवाया होता, लेकिन आपके स्पॉन्सर के जो रेंट आपने एग्रीमेंट लगाया होता है, उसमें ये शो रहा होता है कि उनके पास <clears throat> वन रूम रेजिडेंट है, एक कमरे में वो रह रहे हैं, उसमें उनकी अपनी बीवी है, उनके बच्चे हैं और वो उनके पास एक कमरा या हार्डली दो कमरे हैं जिसमें कि उनकी मुश्किल से अपनी फैमिली रहती है। लेकिन आप उसमें ये शो कर रहे हैं कि मैं जब यूके जाऊंगा तो मैं भी अपने स्पॉन्सर के साथ ही रहूँगा। तो उसमें वीज़ा ऑफिसर को ये होता है कि आपके स्पॉन्सर के पास इतनी स्पेस अवेलेबल नहीं है कि वो किसी और बंदे को अपने साथ रख सकें, क्योंकि उनकी जो जगह है, उनका जो घर है, वो बमुश्किल अपनी फैमिली के लिए पूरा हो रहा है, तो इस वजह से वो visa refuse कर देते हैं। जो कि मेनली वीज़ा ऑफिसर लगाते हैं uk के लिए, वो होता है आपकी इंटेंशंस। कि जब वीज़ा ऑफिसर को ऐसा लगता है कि आपकी इंटेंशंस अपने मुल्क में वापस आने की नहीं हैं, तो आपका visa refuse कर देते हैं। वो कैसे लगता है उनको कि जब सपोज़ आपके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है, आप मैरिड नहीं हैं, आप स्टूडेंट नहीं हैं और आप कर रहे हैं visa अप्लाई, ठीक है, आपको यानी कि आपके वापस आने की ऐसी कोई रीज़न नहीं है, आप स्टूडेंट नहीं हैं कि आपके पीछे कोई यूनिवर्सिटी है जिसका आपने लेटर लगाया है कि आप आके अपनी स्टडीज़ को दोबारा से ज्वाइन करेंगे, आपके पीछे फैमिली नहीं है जिसको वापस आके आपने ज्वाइन करना है, आपका पीछे कोई बिज़नेस नहीं है जिसको आके आपने ज्वाइन करना है, आपके पीछे कोई इतनी अच्छी प्रॉपर्टी नहीं है जिसकी खातिर आप वापस आएंगे। तो वहाँ पे उनको ये पता चलता है कि आपकी इंटेंशंस uk में रहने की है और आप अपने टूर के लिए जब अप्लाई किया तो आप उसके बाद वापस नहीं आएंगे, तो वो visa refuse कर देते हैं। visa refusal की एक, एक और जो रीज़न जो कि बहुत ही ज़्यादा सीरियस रीज़न होती है वो होती है फ़ेक डॉक्यूमेंट्स। जब फ़ेक डॉक्यूमेंट्स लगाए जाते हैं तो ना सिर्फ visa refuse होता है बल्कि UK embassy आपको टेन इयर्स के लिए बैन भी कर देती है। और उसमें बाज़ ये होता है कि आपने फ़ेक डॉक्यूमेंट्स कौन से होते हैं, जैसे सपोज़ कोई जॉब है नहीं लेकिन वो जॉब यहाँ पे शो कर देता है कि मैं यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ या मैं यहाँ पे बिज़नेस कर रहा हूँ जबकि उसका बिज़नेस नहीं होता, उसके बाद प्रॉपर्टी नहीं होती लेकिन वो कोई फ़ेक प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स लगा देता है। और लेकिन embassy के पास इन चीज़ों को वेरीफाई करने के सोर्सेज होते हैं, वो जब उनको वेरीफाई करती है तो वो visa refuse कर देती है जब उसको पता चलता है कि आपने फ़ेक डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं। अगर किसी ने बैंक स्टेटमेंट फ़ेक लगाई होगी तो वो तो अपनी तरफ से समझेगा कि embassy को क्या पता कि मेरी बैंक स्टेटमेंट फ़ेक है कि जेन्युइन है, लेकिन embassy क्या करेगी कि वो आपके बैंक में कॉल करती है और उसमें वो आपके क्लोजिंग बैलेंस, आपके नाम का अकाउंट है या नहीं है और सारी उसमें डिटेल्स पूछी जाती हैं। इवन ट्रांजैक्शन भी वो पूछ सकते हैं कि किस डेट को आपकी ये ट्रांजैक्शन हुई है कि नहीं हुई। तो उनके पास सोर्सेज होते हैं उसको वेरीफाई करने के, इसलिए वो visa refuse कर देती है जब बैंक स्टेटमेंट फ़ेक होती है। इन the same way जब जॉब होती है वो आपके जॉब को भी वेरीफाई करते हैं। कैसे करते हैं कि आपने क्योंकि उसका जॉब का लेटर हेड लगाया होता है, अब उस लेटर हेड के ऊपर आपके फ़ोन नंबर, जॉब के, आपके एड्रेस, वो चीज़ें, डिटेल्स, ईमेल्स, वो सब मेंशन किया होता है। अब embassy वहाँ पे कॉल करती है या ईमेल, जिस तरह से भी वो मुनासिब समझते हैं वो वेरिफिकेशन करना, उस तरह से वो जॉब की वेरिफिकेशन करते हैं। जो अगर आपने कोई डेजिग्नेशन गलत बताई है या जॉब वहाँ पे कर ही नहीं रहे और उनको उसमें डाउट होता है या आपने सचमुच से गलत वो डॉक्यूमेंट्स फेक लगाए होते हैं तो उस वजह से आपका visa भी refuse हो सकता है। ऑफिसर रीज़न लगाता है कि आपने गलत बयानी की है, फॉल्स इन्फॉर्मेशन दी है, सच नहीं बोला, गलत बयानी की है, उसमें आपने फैक्ट्स छुपाए होते हैं। अगर आपने कोई झूठ बोला होता है तो उस पर भी visa refuse हो जाता है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपने अपनी तरफ से सारी डिटेल सही मेंशन की होती है, कोई उसमें गलत बयानी नहीं की होती, लेकिन इस रीज़न को एलिगेशन बना के visa ऑफिसर visa refuse कर देता है और आप हैरान होते हैं कि मेरा visa क्यों refuse हो गया, मैंने तो सारा कुछ सच बोला था। तो उसमें अब ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा आपने पास्ट में <clears throat> काफ़ी साल पहले अगर आपका कोई visa refuse हुआ होता है, आठ साल पहले हुआ है, नौ साल पहले हुआ है, तो आप कहते हैं कि इस बात को तो अब इतने साल गुजर गए, सात साल गुजर गए, आठ साल गुजर गए हैं, तो इसको क्या ज़रूरत है मुझे मेंशन करने की, इसलिए मैं ये मेंशन कर देता हूँ कि मेरा कभी कोई visa refuse नहीं हुआ या मैंने कोई visa अप्लाई नहीं किया। लेकिन जब आपकी फ़ाइल जाती है, आपकी visa एप्लीकेशन जाती है, तो visa ऑफिसर आपकी वो डिटेल, आपका पासपोर्ट नंबर डाल के, आपका फैमिली नंबर डाल के सारी डिटेल्स चेक करता है और उनके पास वो आपका सारा पिछला रिकॉर्ड होता है और वो उनको पता चल जाता है कि आपने फ्यूचर में visa अप्लाई किया था और आपने उस बात को छुपाया है, इसलिए वो आपका visa refuse कर देता है।
पास्ट में।
बाज़ बार आपके क्लोज़ रिलेटिव UK रह रहे होते हैं, आपके ब्लड रिलेटिव रह रहे होते हैं, आपके भाई ईमन रह रहे होते हैं, बहन रह रही होती हैं, लेकिन आप visa एप्लीकेशन में मेंशन करते हैं कि मेरा UK में कोई रिलेटिव नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको बाज़ दफ़ा ये मिसगाइड कर दिया जाता है कि अगर आप वहाँ शो करेंगे कि मेरा वहाँ पे कोई रिलेटिव है तो वो आपको visa नहीं देंगे, तो इसलिए बेहतर है कि तुम मेंशन कर दो कि मेरा तो कोई UK में है ही नहीं। तो वो एक visa refusal की इसलिए रीज़न बनता है कि जब visa ऑफिसर आपके फैमिली की डिटेल डालता है, आपके एफआरसी में सब डिटेल होती है, तो उस वजह से उनके पास वो सारा पास्ट का रिकॉर्ड आ जाता है और वो visa refuse कर देते हैं कि आपने फैक्ट्स को छुपाया है और ये नहीं बताया कि आपके वहाँ पे कोई ब्लड रिलेटिव रहता है। तो इसलिए आपने उसमें अपने visa एप्लीकेशन में कोई गलत बयानी नहीं करनी होती, अगर वो करेंगे तो visa refusal की रीज़न बन जाता है। इन reasons के अलावा एक रीज़न जो visa refusal की वजह बनती है वो होता है आप टाइमली अप्लाई नहीं करते, ठीक है। टाइमली अप्लाई करने का क्या मतलब है कि मसलन आपने UK में कोई वेडिंग अटेंड करनी है, कोई कॉन्फ्रेंस में जाना है, कोई किसी इवेंट की डेट है और आप वो सपोज़ वो इवेंट फिफ्टीन दिसंबर को आ रहा है और आप visa उस इवेंट से हार्डली दस दिन पहले अप्लाई कर देते हैं और आप समझते हैं कि क्योंकि मैंने साथ में इवेंट की या शादी कार्ड लगा दिया है, सारी डिटेल बता दी है तो अब वीज़ा ऑफिसर का काम बनता है कि मुझे वीज़ा दे। लेकिन उसमें क्या होता है कि आपकी वीज़ा की जो अपॉइंटमेंट होती है और उसके अलावा वीज़ा ऑफिसर को आपने एक सफ़िशेंट टाइम देना होता है कि वो आपके केस को स्टडी कर सके। जब वो आप सफ़िशेंट टाइम नहीं देते उनको और लेट वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उस वजह से भी वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। तो आपने क्योंकि उनको सफ़िशेंट टाइम देना होता है कि आपके केस को स्टडी करे, आपके जो भी इवेंट आ रहा होता है उससे आपने काफ़ी टाइम पहले वीज़ा अप्लाई करना होता है ताकि आपकी जो अपॉइंटमेंट है और केस स्टडी है वो सारा इजीली हो सके और आपके पास फिर भी सफ़िशेंट टाइम बच जाए वीज़ा यूके जाने के लिए। ये थी चंद मेन रीज़न्स जिनकी वजह से यूके का visit visa refuse होता है। अब अगर आप वीज़ा अप्लाई करते हैं यूके का तो इन पॉइंट्स को आपने लाजमन जहन में रखना है और फिर वीज़ा अप्लाई करेंगे तो इंशाल्लाह आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं होगा। इसके अलावा अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है या आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं उन सब क्वेश्चंस के ऊपर एक वीडियो बना के अपलोड करूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली इसको लाइक करें, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपको फ्यूचर में भी इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। Thank you.